Welcome back to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो में dori piping lagane ka निहायत ही आसान तरीका सीखेंगे। dori piping लगाना बहुत ही आसान है। ये हमारे पास कपड़ा है, इसके साथ हम dori piping की पट्टियाँ कट कर लेंगे। सवा दो दो इंच की चौड़ी पट्टियाँ कट करेंगे। सवा दो इंच पर यहाँ पर निशान लगाते जाएंगे। सवा दो इंच की सीधी पट्टियों के लिए निशान लगा लिया। यहाँ पर हम पट्टियाँ कट कर लेंगे। सेम इसी तरह सवा दो इंच की चौड़ी एक और पट्टी के लिए भी निशान लगाएंगे। सवा दो इंच चौड़ी पट्टी रखते हुए निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम पट्टी को कटिंग कर लेंगे। पट्टियाँ कटिंग करने के बाद यहाँ पर दामन चाक के लिए हमारी पट्टी कटिंग हो चुकी है टोटली। यहाँ पर इनको आपस में खोल कर यूँ ज्वाइंट कर लेंगे एक दूसरे के ऊपर रख कर। ये जॉइंट सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम इनको आयरन कर लेंगे। यहाँ पर आयरन हो चुकी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर अभी हम आपको दिखाते हैं सवा दो इंच की हमारी चौड़ी पट्टी है। ये आप देख सकते हैं हमारी पट्टी की चौड़ाई है। अभी हम इसका हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे आयरन के साथ। दामन और चाक की dori piping पट्टी को हम आधा इंच फोल्ड करते जाएंगे। सारी पट्टी को हम इसी तरह फोल्ड कर लेंगे। इससे हमारी dori piping जो है वो बहुत ही आसानी से लगेगी। आगे चल के आपको दिखाते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Taimoor Tariq stitch को सब्सक्राइब करें। जी तो आप देख सकते हैं एक तरफ से आधा इंच फोल्ड हो चुकी है हमारी पट्टी। अभी यहाँ पर सवा इंच पट्टी को चौड़ा रखकर छोटा सा कट लगा लेंगे। जी तो कट लगाने के बाद यहाँ पर साइड चौक से हम एक इंच ऊपर की तरफ रख के dori piping लगाएंगे। यहाँ पर हमारी एक साइड पहले से ही फोल्ड है और हम डोरी को इस कट वाली जगह पर रख के इस तरह बाकी कपड़े को फोल्ड करके पट्टी हमारी जो है सवा इंच की पूरी तैयार आ जाएगी। और इस तरह हम साइड चौक से एक इंच ऊपर रख के पट्टी को dori piping लगाते जाएंगे। एक साइड हमारी पट्टी जो है वो फोल्ड है, आप देख सकते हैं। और इस तरह हमारी dori piping पट्टी जो है बहुत ही आसानी से लग रही है। इसके साथ ही चौक की dori piping सिलाई लग चुकी है। यहाँ पर हम एक इंच नीचे की तरफ लेके जाएंगे और सिलाई निकाल लेंगे। सिलाई निकालने के बाद आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से हमारी पट्टी जो है बिल्कुल तैयार है। अभी हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके सिंपली हम इसी फुट के साथ सिलाई लगाते जाएंगे। इस सिंगल फुट के साथ हमें बिल्कुल पट्टी की फिनिशिंग सिलाई लगाते जाना है बहुत ही आसानी से। आप देख सकते हैं पट्टी को ऑलरेडी फोल्ड किया हुआ है, जिसकी वजह से हमारी सिलाई जो है बहुत ही आसानी से लग रही है।
यहाँ पर एक साइड चौक की dori piping लग चुकी है। यहाँ पर पक्का कर लेंगे सिलाई को और यहाँ पर सिलाई निकाल लेंगे। और ये आप देख सकते हैं एक साइड चौक की मुकम्मल dori piping लग चुकी है। यहाँ पर इसका अच्छी तरह कॉर्नर बनाते हुए परफेक्ट कॉर्नर को इस तरह फोल्ड करके सिलाई लगाते जाएंगे। इस तरह एक साइड से पट्टी को फोल्ड करके लगाते हुए आपको सिर्फ ये देखना है कि आपकी पट्टी एक जैसी आए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा एक कॉर्नर जो है साइड चौक का बन चुका है। परफेक्ट तरीके से बहुत ही प्यारा नोकदार कॉर्नर बना है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर दामन की भी dori piping सिलाई लग चुकी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक इंच आगे की तरफ लेके आए हैं और यहाँ पर सिलाई निकाल ली है। सिलाई निकालने के बाद आप देख सकते हैं हमारी दामन की भी piping पट्टी फोल्ड हो चुकी है। फोल्ड होने के बाद इसी फुट के साथ यहाँ पर भी हम फिनिशिंग की सिलाई लगाते जाएंगे। और इस तरह आप देख सकते हैं हमारी फिनिशिंग के साथ dori piping लग रही है। बहुत ही आसान तरीका है, एक साइड से पट्टी को फोल्ड करें सिंपली और इस तरह आसानी से dori piping लगाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉर्नर भी हमारा ऑलरेडी फोल्ड है, इसको भी कहीं से फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली इसको हम यहाँ पर लेके आएंगे और सिलाई को निकाल लेंगे। और ये आप देख सकते हैं हमारा कॉर्नर जो है परफेक्ट तरीके से बना है। दूसरी तरफ चौक के लिए भी हम सेम इसी तरह कॉर्नर को बनाते हुए dori piping लगाएंगे। आप में से किसी का भी कोई हमसे सवाल हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पर साइड चौक के दूसरा कॉर्नर भी बन चुका है, आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से बिल्कुल नोकदार कॉर्नर बना है। दूसरी तरफ के साइड चौक की dori piping भी लग चुकी है। यहाँ पर हम एक इंच ऊपर की तरफ लेके जाएंगे और सिलाई को निकाल लेंगे। सिलाई को निकालने के बाद आप देख सकते हैं पट्टी हमारी ऑलरेडी फोल्ड है, कॉर्नर भी फोल्ड है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ। यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई को स्टार्ट करेंगे और चौक के dori piping पट्टी की ये सिलाई भी लगा लेंगे। एक ही फुट के साथ हमारी ये dori piping लगाने का तरीका है और हम सेम इसी तरह बैक दामन चाक में भी लगाएंगे। न्यू सीखने वालों के लिए ये तरीका बहुत ही आसान है। यहाँ पर हमारे एक दामन चाक की dori piping मुकम्मल लग चुकी है। सिलाई को यहाँ पर हम निकाल लेंगे। इन कॉर्नर को हम तुरपाई कर लेंगे। कुछ इस तरह हमारी dori piping लगी है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसको अच्छी तरह आयरन कर लेंगे। पहले हम dori piping पट्टी वाली साइड से आयरन करेंगे। पूरे दामन चाक को आयरन करना बहुत ही ज़रूरी होता है फिनिशिंग देने के लिए। आपने stitching सफाई से की हो लेकिन आयरन ना की हो अच्छी तरह तो आपकी stitching बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। अगर आप अच्छी तरह आयरन करते हैं तो आपकी stitching बिल्कुल फिनिशिंग में अच्छी लगती है। यहाँ पर dori piping पट्टी की साइड से हमारी आयरन हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अभी हम फिनिशिंग साइड से भी इसी तरह आयरन कर लेंगे।
जी तो आप देख सकते हैं इस तरह हमारे कॉर्नर तुरपाई होने के बाद बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आए हैं और ये हमारी dori piping भी फिनिशिंग के साथ लग चुकी है। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दिया करें और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियोज़ को लाइक ज़रूर किया करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। मिलेंगे अगली वीडियो में, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।